ये देखिए सूजी का गुलाब जामुन, ये बिना स्टफिंग वाला है, एकदम सॉफ्ट और रसीला। और ये है दोस्तों स्टफिंग वाला, जो इसे और ज़्यादा ख़ास बना देती है। ये देखिए। नमस्कार, ashoks kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए झटपट शुरू करते हैं सूजी के गुलाब जामुन की रेसिपी। रेसिपी की शुरुआत होगी यहाँ पर दूध को गर्म करने से। तो हमने एक मेज़रिंग के लिए एक कटोरी ले लिया है, इसी से हम आपको सारी चीज़ें बताएंगे। तो दो कटोरी हमने ले लिया है यहाँ पर दूध, ये पहले से उबला हुआ दूध है, तो हमें इसे सिर्फ गर्म करना है। और फिर हम इसमें उसी कटोरी से एक कटोरी लेंगे सूजी, और सूजी को थोड़ा-थोड़ा डालते हुए मिक्स करेंगे। ऐसा करने से इसमें लम्स नहीं आएंगे, यानी गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी। तो इस तरीके से धीमी आंच पर हम सूजी को पका लेंगे दो तीन मिनट तक। तो अब डो जब इस तरीके का हो जाए तो ये रेडी हो जाता है। हमने यहाँ पर फुल क्रीम दूध लिया था। अगर आपने टोन्ड मिल्क का इस्तेमाल किया है तो थोड़ा सा घी या मक्खन इसमें एक चम्मच डाल सकते हैं दूध गर्म करते समय। तो इसको हम रख देते हैं साइड में ढक करके, और अब हम बना लेते हैं चाशनी। इसके लिए हमने सेम कटोरी से एक कटोरी लिया है शक्कर, और उसमें दो कटोरी हम डाल देंगे पानी। और अब फ्लेम को ऑन करेंगे और इसे लगातार चलाते हुए इसकी हम चाशनी बना लेंगे। चाशनी यहाँ पर गाढ़ी चाशनी बनानी है, यानी कोई तार नहीं बनाना है, बस एक चिपचिपी सी चाशनी फॉर्म हो जाए। इसमें थोड़ा सा केसर के धागे डाल देते हैं। तो यहाँ पर एक चिपचिपी सी चाशनी फॉर्म हो चुकी है, गाढ़ी सी, लगभग आधा तार आप इसे कह सकते हैं। तो अब हम फ्लेम को बंद करते हैं और चाशनी को साइड में रखते हैं। चलते हैं अगले स्टेप की ओर। तो अब हम इसके लिए एक स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। हमने लिया है थोड़ी सी चिरौंजी और एक चम्मच शक्कर डाल दिया इसमें। और अब इसमें डाल देंगे एक चुटकी food colour. Food colour optional है, आप चाहें तो डालें, अन्यथा बिना इसके भी ये स्टफिंग बढ़िया रहती है।
तो अब हम यहाँ डो में थोड़ा सा घी डालेंगे, ज़रा सा, और इसको मसल मसल के चिकना कर लेंगे। कम से कम दो तीन मिनट आप इसे अच्छे से मसलें। तो यहाँ पर डो को अच्छे से मसल करके चिकना कर लिया है। अब इसके पोर्शन डिवाइड करके इसके हम पेड़े काट लेते हैं, बहुत ही छोटे छोटे, या आप जिस हिसाब के गुलाब जामुन चाहते हैं उस हिसाब से इसके पेड़े काट लें। तो पहले एक छोटा सा पोर्शन लेकर के आप इसको बना के देख लें कितना बड़ा आपको चाहिए गुलाब जामुन, उस हिसाब से आप इसके पेड़े काट लें। तो इस तरीके से पहले फ्लैट करके फिर इसको हम गोल करेंगे मसल के, ताकि इसमें कोई क्रैक्स ना रह जाए। तो ये देखिए ये साइज़ परफेक्ट है। अब हम इसी हिसाब से इसके पेड़े काट लेंगे। तो अब हम यहाँ गुलाब जामुन के लिए बॉल्स रेडी कर लेते हैं। इस तरीके से पहले दबा के फ्लैट करेंगे, उसके बाद राउंड कर देंगे। और अब हम इसमें स्टफिंग डालेंगे। इसमें थोड़ा सा गड्ढा करें और इसमें थोड़ी सी स्टफिंग डाल देंगे। जब ये अंदर पकते समय चीनी मेल्ट होगी तो इसमें काफ़ी सॉफ्टनेस आएगी। इसके लिए आप बहुत ज़्यादा बड़े दाने की चीनी का इस्तेमाल ना करें। तो यहाँ पर हमने कुछ स्टफिंग के साथ और कुछ बिना स्टफिंग के साथ तैयार कर लिए हैं। तो अब हम इसे फटाफट फ्राई कर लेते हैं। तेल अच्छा गर्म है, चेक कर लेते हैं थोड़ा सा पोर्शन डाल के। तो तेल गर्म होने के बाद आंच को मीडियम कर देंगे। इसे बहुत ज़्यादा लो पर भी नहीं पकाना है, नहीं तो ये फटने लगते हैं अंदर से। तो इस तरीके से ये बॉल्स को हम डाल देंगे और मध्यम आंच पर इसको हम सेकेंगे। अब इसको तुरंत ही नहीं चलाना है, कम से कम तीस सेकंड बाद ही इसको हम इस तरीके से किनारे से टर्न करते जाएंगे। तो ये देखिए ये बढ़िया से गुलाबी सिक चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल के चाशनी में डाल देते हैं।
तो अब हम इसे दो मिनट के लिए मध्यम आंच पर उबाल लेंगे, जिससे कि इसके अंदर तक पूरी चाशनी एब्जॉर्ब हो जाए। उसके बाद गैस बंद करेंगे और इसको इसी में आधे घंटे के लिए कम से कम छोड़ देंगे। उसके बाद ये बढ़िया से जूसी रसीले सूजी के रसगुल्ले तैयार हो जाएंगे। बहुत ही टेस्टी होते हैं। दोस्तों रेसिपी वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं Subscribe कीजिए, घंटी दबाइए यानी बेल आइकन, जिससे कि हमारी वीडियोस की जानकारी आपको समय समय पर मिल जाया करे। मिलते हैं दोस्तों एक और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर।